देर से मिला हुआ न्याय न्याय नहीं होता है, और खास करके उन लोगों को जो न्याय की प्रतीक्षा में होते हैं। न्याय की प्रतीक्षा में वो गरीब आदमी होता है जो न्याय से उम्मीद पाल के जब गरीब बहुत दुखी हो जाता है और कोई उसे बहुत प्रताड़ित करता है तो फिर एक शब्द कहता है बड़े टूटे मन से, चल तुझे कोर्ट में देखेंगे। और ये मैं नहीं कहता हूं, आप किसी भी गरीब जगह जाइए जहां गरीबों का मसला है, वहां ये सब कहते मिलेंगे कि चल तुझे कोर्ट में देखेंगे, क्योंकि वो जानते हैं वो जज साहब मिलाद बैठे हैं, वो मुझे न्याय दे देंगे, ये दरोगा मुझे नहीं देगा, ये अधिकारी मुझे नहीं देगा, ये एस डी एम साहब मुझे न्याय नहीं दे रहे हैं, ये डी एम साहब मुझे न्याय नहीं दे रहे हैं, ये हमारा पड़ोसी हमें रोज लठियाता है, लेकिन इस बार मुझे कोर्ट न्याय दे देगा। और ऐसे पचासियों बाकिये सामने आते हैं। कल एक गाजियाबाद में बाकिया सामने आया कि एक व्यक्ति ने अपनी पत्नी मार दी और सीधा एस पी के पास आया, बोला साहब मैंने अपनी बीवी मार दी है, चलिए लाश दिखा दूं। बड़े हैरानगी की बात है एकदम। तो किसी भी अधिकारी के सामने जाके ये कोई बात कहे तो पहले तो अधिकारी के ऊपर नीचे के बल्ब जल जाते हैं कि कितना हिम्मती आदमी है। तो पहले तो ये सोचता है कोई सरफिरा होगा, लेकिन फिर उस आदमी को ढंग से बिठा के पूछताछ होना शुरू हो जाती है ऐसे मसले में तो, क्योंकि तो फिर जब पूछताछ हुई तो पुलिस गई तो बाकायदा रक्त रंजित लाश पड़ी हुई थी उस की बीवी की। दूसरी घटना आज एक ऐसी हृदय विदारक हुई गाजियाबाद में ही कि कक्षा आठ के छात्रा पर स्कूल ने इतना दबाव बनाया कि उसने घर आके आत्महत्या कर ली। कक्षा आठ के छात्र ने, फीस को लेकर। क्या कहोगे आप, किस ओर में हमारा देश जा रहा है, किस ओर? हम कहते हैं हमारे यहां तो कुछ है ही नहीं पैसे की समस्या। परिवार में समस्या रही होगी, वो बाप से रोज कहता होगा पापा फीस जमा कर दो, पिताजी नहीं दे पा रहे होंगे, और वो टीचर रोज उसे जलील करती थी। क्या मिला? परिवार का एक बच्चा चला गया, किसी को कुछ नहीं मिला है, सब अपंग सा दिखता है। जैसे कोई अपंग हो मामला तो फिर उसका कोई रास्ता नहीं होता, वैसी सिस्टम बन गई है, कोई किसी की सुनने को राजी नहीं है। विक्रम सिंह, आज आपके मामले को लगभग पैंसठ दिन, सिक्सटी फाइव डेज हो गए हैं। कोर्ट से सबको उम्मीद है जल्दी जल्दी न्याय मिल जाए, और अभी तो कोई रास्ता दिख नहीं रहा है, लेकिन इस महीने न्याय मिल जाना चाहिए जहां तक मेरा आकलन है।
जी सर, जी सर। हम्म। जी सर, आप सभी का बहुत बहुत आभार सर।
जी
और जी सर, आज लगभग सर पैंसठ दिन होने जा रहे हैं। आठ सितंबर को माननीय इलाहाबाद हाई कोर्ट ने हम लोग के फैसले को रिजर्व किया था। पूरा सितंबर बीत गया, अक्टूबर बीत गया, आज नवंबर का लगभग ग्यारह तारीख है और पैंसठ दिन बीत गया, लेकिन अभी तक कोर्ट का सर आदेश नहीं आया है।
जी
हम लोग खुद बहुत परेशान हैं, चिंतित हैं। अनुदेशक साथियों के लगातार फोन आते रहते हैं सुबह से लेकर रात को कि सर कब तक आदेश आएगा।
अब दस पंद्रह दिन पहले एक जानकारी मिली थी कि कोर्ट लिखने का जो प्रक्रिया है वो लगभग पूरा हो चुका है, सिर्फ हस्ताक्षर बचे हैं। लेकिन हमें समझ में नहीं आता सर हस्ताक्षर होने में कितना टाइम लगता है, क्योंकि अब कोर्ट की बात है तो बहुत कुछ नहीं भी नहीं कही जा सकती है। जितना हम लोग के मन में विचार हैं या मन में बहुत सारी बातें हैं, लेकिन चूंकि कोर्ट का सम्मान करना हम लोग,
कोर्ट पर सवाल नहीं खड़ा किया जा सकता, कोर्ट पर, कोर्ट पर सवाल खड़ा नहीं किया जा सकता है। वो अपना विचार मन में रखिए और आगे बढ़ते रहिए।
जी सर वही कह रहा हूं सर कि माननीय इलाहाबाद हाई कोर्ट का हम सभी सम्मान करते हैं और कोर्ट के निर्णय का हम सभी सम्मान भी करेंगे। और पहले भी कोर्ट ने हमारे पक्ष में ही फैसला दिया है, चाहे वो तीन जुलाई दो हज़ार उन्नीस को।